दोस्तों फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो जो आप लोग देख सकते हैं। हमारे पास एक 14 इंच का एलजी का टीवी है। इस टीवी का प्रॉब्लम बताऊंगा, सॉल्यूशन करके भी बताऊंगा। तब तक मेरा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा सबसे पहले आप लोगों को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, मैं वीडियो चालू करता हूँ और इसका प्रॉब्लम दिखा देता हूँ पहले। दोस्तों मैं जब टीवी को पावर देता हूँ, जो एसी प्लग को पावर देता हूँ, पावर देने के बाद हमारा जो इंडिकेटर जलना चाहिए वो तो जल जाता है। देखिए इंडिकेटर जल रहा है। और जलने के बाद दोस्तों हमारा जो पिक्चर आना चाहिए, देखिए दोस्तों हमारा पिक्चर में क्लियरिटी नहीं है। ये देखिए जब मैं मेनू दबाता हूँ, ये देखिए मेनू का लोगो कैसे आ रहा है। इसका प्रॉब्लम देख सकते हैं। हमारा अंदर में कुछ पिक्चर है लेकिन हमारा पूरी तरह से क्लियरनेस जो होना चाहिए जो पिक्चर में वो वाला नहीं है। इसका प्रॉब्लम देख सकते हैं आप लोग। और इसका प्रॉब्लम आज रिपेयर करूंगा, तब तक हमारा वीडियो देखते रहिए। पहले मैं क्या करूंगा, पहले टीवी को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद ही पता चलेगा एक्चुअली इसका प्रॉब्लम है क्या। दोस्तों जो इसका प्रॉब्लम है मैं टीवी को खोल के बताता हूँ। दोस्तों मैंने टीवी को खोल चुका हूँ। ये रहा हमारा जो 14 इंच का सीआरटी ट्यूब, ये रहा हमारा योक और ये रहा हमारा बेसबोर्ड जो कलर फिल्टरिंग बेसबोर्ड होता है, जो हमारा कलर कंट्रोलर होता है, और ये वाला हमारा मेन बोर्ड पीसीबी। और दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम आज आया है, जो हल्का सा पिक्चर आ रहा है अंदर में और जो क्लियरनेस नहीं है, मतलब दोस्तों हमारा टीवी पे एक प्रॉब्लम आया है। जो हमारा ये जो बेसबोर्ड होता है, ये जो बेसबोर्ड होता है, बेसबोर्ड पे जो हमारा, अ, बेस लगाया हुआ होता है, ये वाला बेस हमारा ख़राब हो जाने से भी ये वाला प्रॉब्लम आएगा। कभी-कभी क्या होता है, हमारा जो जी टू का जो कनेक्शन होता है, मैं दिखाता हूँ। हमारा ई एच टी पे दोनों वायर आता है जो हमारा बेसबोर्ड पे कनेक्टेड होता है। जो हमारा मोटा वाला वायर है, जो पतला वाला वायर से मोटा है, ये वाला वायर पे एक कनेक्टेड होता है जो एक पीएफ भाया करके हमारा कनेक्शन दिया जाता है, जो जी टू पे आता है। देख सकते हैं हमारा जी टू यहाँ पे लिखा हुआ है, ये वाला जी टू पे कनेक्टेड हुआ है। ये जी टू जब तक हमारा क्लियरनेस नहीं आएगा, जो हमारा अंदर में बेस का अंदर में इंटरनली फंक्शन जो है वो सही तरीके से काम नहीं करेगा, तो हमारा पिक्चर पे क्लियरनेस जो हमारा पिक्चर क्लियर होना चाहिए वो वाला क्लियर नहीं आएगा। इसीलिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ये तो हमारा ये, ये बेस हमारा चेंज करना पड़ेगा। चेंज कर देने से हमारा सिस्टम आ, सही होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, क्या करेंगे हम पहले इस बेस को ओपन कर लेंगे। ओपन करके मैं नया वाला एक बेस लगाऊंगा और लगाने के बाद देखेंगे हमारा जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होता है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैं पुराना वाला बेस को ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद ये वाला नया बेस को कनेक्ट कर दूंगा और इसको सोल्डरिंग करना पड़ेगा। मैं इसको ऐसे ही लगा कर रखा हूँ और इसको जो पतला वाला वायर, जो हमारा लाल वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट पे कनेक्ट कर दूंगा और माटा मोटा वाला जो वायर है वो उसको सफ़ेद वाला कनेक्शन पे कनेक्ट कर दूंगा। इसको कनेक्ट करने के लिए पहले इसको ओपन कर लेंगे। ओपन करके ये वाला पतला वाला वायर इस पे कनेक्ट कर लेते हैं और जो मोटा वाला वायर पे देख सकते हैं इस पे थोड़ा सा रास्ट पड़ गया है। इसको काट के अच्छे से नया वाला इसका अंदर में जो वायर है इसको इसको कवर हटा के अच्छे से सोल्डरिंग करके इसको लगाऊंगा। तो ये वाला जो स्पार्किंग हो रहा है वो स्पार्किंग नहीं होगा, तो हमारा अच्छे से पिक्चर आना चाहिए। ठीक है दोस्तों, क्या करेंगे इसको काट के नया वाला वायर चेंज कर देते हैं, मैं निकाल लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं मैं अच्छी तरह से इसको काट के निकाल चुका हूँ और जो हमारा ख़राब वाला जो स्पार्किंग वाला जो पॉइंट था उसको काट के आ, अच्छे से इसको सोल्डरिंग करके निकाल लिया हूँ और इसको कनेक्ट कर देते हैं इस वाला पॉइंट पे। ठीक है दोस्तों, इसको बेस को सोल्डर अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेंगे। करने के बाद इसको कनेक्ट करके देखेंगे हमारा जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होता है कि नहीं। दोस्तों मैंने इसको सोल्डरिंग कर चुका हूँ और ये वाला नया बेस लगा भी चुका हूँ। लगाने के बाद क्या करेंगे, मैं टीवी को पावर दूंगा। पावर देने के बाद हमारा टीवी जो स्टार्टिंग हो जाता है, स्टार्टिंग होने के बाद हम लोग पिक्चर देखेंगे। हमारा जो स्नो नहीं था और हमारा जो हमारा ए भी लिखा, जो हमारा मेनू लिखा क्लियर नहीं था, वो देखिए मेरा मेनू लेखा जो क्लियर नहीं था वो उसको आ, मैं टीवी को पहले घुमा लेता हूँ तो अच्छी तरह से पता चल जाएगा।
दोस्तों मैंने टीवी को आगे से घुमा चुका हूँ और मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद हमारा जो पावर इंडिकेटर होता है वो तो जल रहा है। जलने के बाद जो हमारा पिक्चर धुआं सा होके आ रहा था, पिक्चर क्लियर नहीं था, वो देखेंगे। देखिए दोस्तों हमारा जो स्नो था वो स्नो क्लियर आ चुका है और जो मेनू लिखा अंदर में थोड़ा सा दिख रहा था वो क्लियर हो चुका है। मतलब दोस्तों हमारा आज का जो पिक्चर का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। और इसको ये भी लगा के हम लोग देखेंगे तो ये वाला जो ओके बटन है इसको दबाने से हमारा ये भी आना चाहिए। नहीं दोस्तों इसका ये भी ओके बटन कुछ प्रॉब्लम दे रहा है, इसको क्या करना पड़ेगा, इसको मेनू पे जाके, ठीक है दोस्तों इसको ये भी लगा के हम लोग पिक्चर देख लेते हैं, ए भी मोड करके। दोस्तों जब ए भी मोड ओके से काम नहीं कर रहा है तो उसको क्या करना पड़ेगा, देखिए दोस्तों ये जो हमारा मेनू बटन है, मेनू बटन को दबाने से हमारा मेनू लिस्ट आ जाता है और इस वाला पॉइंट पे लेके आना है जो हमारा प्रोग्राम माइनस से आ जाएगा। देख सकते हैं हमारा आ गया है। और हमारा इनपुट पे जाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वॉल्यूम प्लस को दबाएंगे। देख सकते हैं इनपुट पे आ चुका है ए भी और टी वी। उसके बाद और एक ए भी प्लस दबाने से, वॉल्यूम प्लस दबाने से हमारा जो ए भी टी वी पे कनेक्शन पे आगे आ गया है और प्रोग्राम माइनस करके मैं ए बी को कनेक्ट कर सकता हूँ। ठीक है दोस्तों मेरा ए भी कनेक्ट हो चुका है, देख सकते हैं हमारा ए भी आ चुका है। मैं क्या करूँगा, हमारा सेटअप बॉक्स को ऑन कर लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं हमारा ए भी, ए बी का जो कनेक्शन है मैं सेटअप बॉक्स से कनेक्ट हो चुका है और हमारा जो पिक्चर का प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व भी हो चुका है। ठीक है दोस्तों इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेके आऊँगा आप लोगों को मिलते, मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।